Hello students, welcome back in HORT 221 Production Technology for Fruits and Plantation Crops, Lecture 5 Banana Part Second। जो फर्स्ट पार्ट था अपने बनाना की कल्टीवेशन के बारे में देखा था, सोयल, क्लाइमेट, हार्वेस्टिंग तक। तो ये वाला जो टॉपिक है अपना प्लांट प्रोटेक्शन मेजर के ऊपर है कि कौन-कौन से इंसेक्ट होते हैं, कौन-कौन सी डिजीज़ इसको हार्म करती हैं, या फिर इसमें कौन-कौन से फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होते हैं। पर इसमें एक मैंने छोटा सा टॉपिक फर्स्ट में डाला है कि राइपनिंग कैसे करते हैं बनाना में, जो मैंने पहले वाले में डालना भूल गया था। तो केले को पकाते कैसे हैं, तो start this topic, ripening of banana fruits. Bunches of banana are happen, uh, heaped in dry and clean air tight room and covering with leaves. जो बंच होते हैं केले के, पहले तो ये समझ लो कि राइपनिंग से क्या मतलब, राइपनिंग होता है केले को पकाना। मैच्योरिटी स्टेज पे उसको तोड़ लिया जाता है जब फुल मैच्योर हो जाता है केला, ठीक है, उसके बाद उसको पकाया जाता है। तो पकाने की जो प्रोसेस होती है अलग-अलग जगह पे अलग-अलग की जाती है, और जो छोटे रूम में की जाती है जहाँ पे कोल्ड स्टोरेज या कोई फैसिलिटी नहीं है, वहाँ पे जो ज़्यादातर किया जाता है वो क्या करते हैं कि एक बंच जो भी होते हैं उसके केले के, ठीक है, गुच्छे होते हैं, उनको एक ढेर लगा लेते हैं एक कमरे के अंदर, जो कि एयर टाइट होता है, बिल्कुल बंद होता है, जहाँ से हवा भी क्रॉस बाहर नहीं होती, और उसको पत्तियों से ढक देते हैं, केले की पत्तियों से उस बंचों को ढक देते हैं एक ढेर लगा के, ठीक है। This fruits are ready within four days, मतलब ये जो फल होते हैं लगभग चार दिन में पक जाते हैं। अगर इसको अपने और ज़्यादा तेज़ी से पकाना चाहें, मतलब वैसे तो अपने आप भी पक जाते हैं, अगर इस चीज़ को और ज़्यादा एनहांस करना चाहें तो हाफ टाइम में, तो अपने क्या करते हैं उसमें स्मोक जो धुआँ होता है वो देते हैं। स्मोक देने के लिए क्या करते हैं कि जो स्ट्रॉ होती है, लीव्स होती हैं, काउ डंग होता है, तो इसको एक कॉर्नर के अंदर धुएँ की तरह जला देते हैं, ठीक है, जिससे कि after that bunch are placed in well ventilated room from development of colour. उसके बाद मतलब पहले तो वो स्मोक को रखा जाता है थोड़ी देर, ठीक है, लगभग एक दिन बंद करके रखते हैं कमरा, उसके बाद उस स्मोक में से बंचों को बाहर निकाल के रख देते हैं, जिससे कि उसमें से अच्छा कलर आ जाए। एक और सिंपल सा मेथड भी यूज़ करते हैं लोग, जो थोड़ा हानिकारक तो है, क्योंकि टू फोर डी का यूज़ करते हैं, लगभग हज़ार पी पी एम, और दस सेकेंड तक जो फ्रूट का बंच होता है उसको डिप करते हैं और उसको बाहर रख देते हैं, जिससे कि केला जल्दी पक जाता है, ठीक है। टू फोर डी का यूज़ करते हैं, एक ग्रोथ रेगुलेटर है ऑक्सीजन का ये। इसके अलावा कुछ लोग इसे बर्फ़ से भी पकाते हैं, बर्फ़ की सिल्लियों में इसको पकाया जाता है केले को, ठीक है। तो नेक्स्ट है अपना इंसेक्ट पेस्ट, जो मेन टॉपिक आज, इंसेक्ट पेस्ट कौन-कौन से इसको इफेक्ट करते हैं। पहला है स्टेम बोरर, ओडियो ओडियोपोरस लॉन्गिकोलिस, ठीक है, जो इसका साइंटिफिक नेम है। Grub of pest bore into the pseudostem, leaves turn yellow, wither a wither ultimate dies. मतलब उसके बाद क्या होता है कि ग्रब्स क्या करती है, जो इसकी जो कीड़ा जो आपको दिखाई दे रहा है इस साइड इंसेक्ट है, ये इसकी एक लट वाली कंडीशन भी रहती है। ये दोनों के दोनों ही पौधे को नुकसान पहुंचाते हैं, खाकर नुकसान पहुंचाते हैं। जो सीडोस्टेम होता है, आभासी तना होता है केले का, उसके अंदर ये छेद कर देते हैं, ठीक है, जिससे पत्तियां येलो कलर की हो जाती हैं, पीली पड़ जाती हैं और पौधा उसके बाद मर जाता है। ठीक, कंट्रोल है इसका फॉलो क्लीन कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस, मतलब क्लीन कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस फॉलो करनी चाहिए, मतलब उसमें खरपतवार या कोई भी चीज़ फील्ड में नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल फ्री होना चाहिए। इसके अलावा स्प्रे 0.04% एंडोसल्फान और 0.1% कार्बेरिल, जहाँ इसके साथ साथ 0.04% एंडोसल्फान का या कार्बेरिल का छिड़काव करना चाहिए, स्प्रे करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा root stock weevil, Cosmopolites sordidus, ठीक है, इसमें भी जो ग्रब होती है ये ज़्यादातर राइजोम को इफेक्ट करती है, ठीक है, दिखने में लगभग लगभग सेम, थोड़ा सा अंतर है। इसमें जो गर्भ रहती है जो ज़्यादातर ज़मीन के अंदर जो राइजोम रहता है केले का उसको खाती है, उसके अंदर बोर करती है, उसको नुकसान पहुंचाती है। कंट्रोल है इसका remove and destroy infected rhizomes. जहाँ भी, भी आपको लगे कि इस इंसेक्ट का अटैक है, राइजोम आपके खाए हुए हैं, उसमें बोर किया हुआ है, तो जो भी पौधा ऐसा लगे उसको उखाड़ो और उसको डिस्ट्रॉय कर दो। स्प्रे 0.03% फॉस्फोमिडोन और 0.05% फेंटी फेंट्रोथियोन फेंट्रोथियोन इन दोनों का पौधे का जो बेस होता है उसके चारों तरफ इसका स्प्रे करना चाहिए, छिड़काव करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है Banana Aphid, पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा, काफ़ी फेमस इंसेक्ट है, जहाँ कह लो कि काफ़ी सीरियस पेस्ट है। इसके कारण एक वायरस जो Bunchy top वायरस है, ये डिजीज़ भी ये वेक्टर की तरह काम करता है, कॉज करता है पौधे के अंदर। तो इसके जो जैसे कि एफिड होता है कि पौधे के जो नाजुक भाग होते हैं वहाँ से रस चूस के उसको नुकसान पहुंचाता है, सेम ये भी कॉज करता है। The nymph and adult suck the sap from the young and tender leaves. The aphid transmit virus causing bunchy top disease which is very harmful. ठीक, इसके लिए कंट्रोल क्या है, स्प्रे 0.03% रोगर 30 EC या डाईमेथोएट, ठीक है, यानी कि रोगर डाईमेथोएट के अंदर उसके केमिकल कंपोजिशन होता है, डाईमेथोएट का आप स्प्रे कर सकते हो, या फिर फास्मोमिडोन और या फिर मोनोक्रोटोफॉस का आप छिड़काव करो पौधे के ऊपर। उसके बाद है डिजीजेस। डिजीज़ के अंदर फर्स्ट डिजीज़ है Panama Wilt, काफ़ी फेमस डिजीज़ है, फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम या फ्यूजेरियम कुबेंसिस के कारण होती है ये, ठीक है, कॉजल ऑर्गेनिज्म है, फंगल डिजीज़ है। This disease first of recorded in Panama in early nineteen century. Panama disease इसका नाम पनामा जगह के कारण है, क्योंकि ये सबसे पहले पनामा के अंदर इसको देखा गया था लगभग लगभग उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआत के अंदर। Soil borne fungus, soil borne है, ज़मीन के अंदर ये फंगस जन्म लेती है। Most serious in poorly drainage soil with planting of banana year after year. एक ही जगह पे प्लांटिंग चलती जा रही है और वहाँ पे ड्रेनेज की अच्छी फैसिलिटी नहीं है, मतलब पानी की निकासी की अच्छा व्यवस्था नहीं है, तो वहाँ पे ये जो सॉइल बॉर्न फंगस है ज़्यादा अटैक करती है। Affected plant show yellowing of leaves and later they hang around the pseudostem. जो अफेक्टेड पौधा होता है वो पत्तियाँ उसकी सूख जाती हैं, येलो हो जाती हैं, उसके बाद पौधे के चारों तरफ लटक जाती हैं, जैसा कि पिक्चर में दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, पौधे के चारों तरफ लटक जाती हैं। और इसके बाद इसका कंट्रोल क्या है, uproot and destroy all affected plants. जो भी आपका प्रभावित पौधा है उसको जड़ समेत उखाड़ो और उसको डिस्ट्रॉय कर दो। दूसरा है use only disease free suckers and rhizome for planting. दूसरा ये कर सकते हो कि आप जब भी प्लांटिंग करो वो डिजीज़ फ्री सकर्स से करो, ठीक है। जब भी सकर्स लो, पौधे ऐसी जगह से प्राप्त लेने चाहिए जहाँ पे वो डिजीज़ ना आई हो। इसके अलावा apply Bavistin carbendazim at one gram per litre water, मतलब इसके अलावा बाविस्टीन जो कार्बेंडाजाइम के नाम से आती है, ठीक है, एक ग्राम को एक लीटर पानी के अंदर घोल बनाकर उसका अप्लाई करना चाहिए, ज़मीन के ऊपर डालना चाहिए, ड्रेंच करना चाहिए। Use disease resistant varieties like Basrai, dwarf, Poovan Champa, Raja Vazhai, यानी कि बसराई, ड्वार्फ, पूवन चंपा, राजा वजाई, ये कुछ किस्में हैं जो रेजिस्टेंट है, जिनमें Panama Wilt नहीं आती, इनको कल्टीवेट करना चाहिए। नेक्स्ट है Bunchy top. Bunchy top virus, banana virus one, इसको मूसा वायरस वन भी बोल देते हैं। मतलब इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है, कई बार क्या होता है कि एक, वैसे तो ये एक वायरस है, वायरस का अपने आप में कोई अलग से नाम नहीं है, पर इस नाम, इसका नाम जो कहा जाता है ये किसके कारण होता है, तो ये इसको आप कह सकते हो कि बनामा वायर, बनाना वायरस वन या मूसा वायरस वन के नाम से इसको जानते हैं, या Bunchy top वायरस के नाम से भी जानते हैं। First reported in Fiji in 1891। इसको सबसे पहले फिजी के अंदर, फिजी एक जगह का नाम है, वहाँ पे अठारह सौ इक्यानवे के अंदर देखा गया था, ठीक है। Plant remain unproductive, infected sucker carry disease to healthy plot. ज़्यादातर जो पौधे होते हैं जिनमें ये बीमारी आ जाती है वो पौधे ज़्यादातर अनप्रोडक्टिव रहते हैं, उनमें बंच नहीं बनता। और जो इन्फेक्टेड ज़्यादातर जो एक पौधा हेल्दी पौधा, यानी कि कह लो कि ये कैरी कैसे होता है एक जगह से दूसरी जगह पे, तो जो भी डिजीज़ वाला प्लांट है वहाँ से अपने अगर सकर्स लेंगे और हेल्दी जगह पे भी लगाएंगे तो भी ये ट्रांसमिट होती है एक जगह से दूसरी जगह पे, ठीक है। Dwarf varieties of banana are very susceptible to this disease. जो ड्वार्फ किस्में हैं केले की, उनमें ये ज़्यादा पाई जाती है, समस्या ज़्यादा रहती है। वेक्टर क्या है जो इसको फैलाता है, वो एफिड है, ठीक है, पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा, ठीक है, वो इसको एक जगह से दूसरी जगह पे फैलाने का काम करता है। Infected plant show short and narrow leaves together at the top of the pseudostem from to form a bunch. जो भी इसके सीडोस्टेम होता है, तना होता है, वहाँ का जो टॉप होता है, उसका शीर्ष होता है, वहाँ पे पतली शॉर्ट और छोटी और पतली पत्तियों एक गुच्छे के रूप में बन जाती हैं, एक गुच्छा सा बना लेती हैं, एक बंच बना लेती हैं, जैसे पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसमें से बंच नहीं निकलता, इसलिए अनप्रोडक्टिव रहती है, ठीक है। ज़्यादातर ड्वार्फ किस्मों के अंदर ये ज़्यादा इन्फेक्शन करता है, ज़्यादा प्रभावित होती हैं इससे। The margin of leaves become wavy in advance stage of infection and roll upward. जो पत्तियों के किनारे होते हैं वो वेवी हो जाते हैं, मतलब लहरदार हो जाते हैं, क्योंकि केले के बड़े बड़े पत्ते होते हैं वो लहरदार बनते हैं, मतलब ऐसे कि जैसे गुटके कोई चीज़ निकल रही हो, दबाई हुई हो, दबा के निकल रही हो, तो वेवी सी हो जाती हैं और बाहर की तरफ घूम जाती हैं। There is an extreme reduction in size of leaves resulting stunted growth and whole the plants. अगर पत्ती के जो साइज़ कम हो जाता है, जिसके कारण पौधे की ग्रोथ भी कम हो जाती है, पौधा छोटा दिखाई देता है। कंट्रोल क्या है? Remove all affected plant with complete rhizomes, मतलब एकदम से पूरी की तरह पूरे पौधे को जड़ समेत उखाड़ के, राइजोम समेत उखाड़ के नष्ट कर देना चाहिए, ठीक है। एक तो क्योंकि ये वायरस है, इसका वैसे तो कोई कंट्रोल नहीं है, अगर ये दूसरे पौधों में भी फैल सकता है, इसलिए पूरी तरह से कम्प्लीटली उसको रिमूव कर देना चाहिए पौधे को। Control banana aphid with the spray of 0.3% Roger, जो बनाना एफिड है, जो वेक्टर है, उसका कंट्रोल करना चाहिए, ठीक है, रोगर का स्प्रे करके। Plant always virus free suckers obtained from reliable sources. Plant जो भी अपने को प्लांटिंग करनी है तो अपने को हमेशा ऐसे अच्छे सोर्स से पौधे ऑब्टेन करने चाहिए जहाँ पे ये वायरस की समस्या ना हो। नेक्स्ट है Sigatoka leaf spot. Sigatoka leaf spot ये माइकोस्फेरेला म्यूसिकोला एक आ, के कारण होती है, ये फंगस है, ठीक है। This disease caused epidemic in the Sigatoka valley in Fiji in eight nineteen thirteen. इस डिजीज जो ये बीमारी है, दिस डिजीज कॉजेज एपिडेमिक, एक एपिडेमिक की तरह, मतलब पूरा का पूरा क्षेत्र खाली हो गया था सिगाटोका वैली का, फिजी का, लगभग 1913 के अंदर इस डिजीज़ के कारण। इट इज़ फंगल डिजीज़, ये फंगल डिजीज़ है। The disease of bunch, sorry, the size of bunch and fruit is reduced due to reduction of leaf area available for photosynthesis. जो पत्ती का, ये कह लो कि पत्ती के ऊपर बहुत सारे धब्बे बन जाते हैं, ठीक है, जिससे क्लोरोफिल वाला जो भाग होता है वो कम रह जाता है, जिससे जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है वो कम हो पाती है। उसके कारण जो बंच होता है और जो फ्रूट का साइज़ होता है, बंच का साइज़ और फ्रूट का साइज़, मतलब जो गुच्छा निकलता है और उस पर फ्रूट लगते हैं, दोनों का साइज़ ही कम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, कम रह जाता है, ठीक है। High humidity, close planting, heavy weed और grass cover and failure to remove sucker favour in spreading disease. बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होना, बहुत ज़्यादा नमी होना वातावरण के अंदर, क्लोज प्लांटिंग होना, जहाँ तो क्लोज प्लांटिंग आपने कर रखी है पहले से, जहाँ आपके जो सकर्स हैं उनको आपने टाइमली उखाड़ा नहीं, क्योंकि डीसकरिंग भी एक प्रैक्टिस है जो बनाना के अंदर की जाती है। इसमें हर साल जो दो हेल्दी सकर्स को छोड़ के और जितने भी बनाना के सकर्स होते हैं उनको रिमूव कर देते हैं। तो अगर आप ऐसा नहीं कर पाते तो सारे के सारे सकर्स ही उसमें उग रहे हैं तो जो ऑर्चार्ड होगा आपका वो पूरा का पूरा हाई डेंसिटी में हो जाएगा, मतलब उसमें बहुत ही कम स्पेस रह जाएगा, जिसके कारण ये बीमारी ज़्यादा होगी। जहाँ इसके अलावा आपका जो वीडी वीड्स है, हैवी वीड होना उसके अंदर घास और ऐसा कुछ होना, जिसके कारण भी ये बीमारी ज़्यादा स्प्रेड होती है। कंट्रोल क्या है? Have provision of drainage, drainage का अच्छी फैसिलिटी होनी चाहिए, प्रोविज़न होना चाहिए। रिमूव सकर्स रेगुलरली, जो सकर्स हैं उनको टाइम टाइम पे निकालते रहना चाहिए जैसे ही दिखाई दें। Remove infected leaves and destroy them, कोई भी पत्ती जो प्रभावित लग रही है उसको काट के उसको डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए। Spray Bordeaux mixture plus two percent linseed oil, Bordeaux mixture का और लिनसीड ऑयल का जो स्प्रे है इसका करना चाहिए। डायथिन एम फोर्टी फाइव जो है इसका भी आप स्प्रे कर सकते हो जीरो पॉइंट टू परसेंट का, ठीक है। डिसऑर्डर्स इसके का कौन कौन से हैं? डिसऑर्डर मैंने पहले भी कई बार बताया। डिसऑर्डर क्या होते हैं? किसी ना किसी न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी के कारण, किसी एनवायरमेंटल कमी के कारण कह लो, अनफेवरेबल एनवायरनमेंट के कारण जो भी विकृतियाँ होती हैं, ठीक है, डिसऑर्डर्स होते हैं कह लो कि बीमारी होती है, वो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कहलाते हैं। पहला है choke throat of banana. Choke throat कह लो कि गला घुट जाना बनाना का, जहाँ से वो बंच निकलना है, अगर सिंपल भाषा में कहे तो, ठीक है, वो चौक हो जाना, वहाँ से बंच का निकल नहीं पाना। तो कारण क्या है पहले तो अपने देख लेते हैं। Due to low temperature yellowing of leaves occur and under severe condition the leaves become necrotic. जो कम तापमान के कारण कभी कभी जो पत्तियां होती हैं वो येलो हो जाती हैं केले की, क्योंकि केला एक टेम्परेट सॉरी ट्रॉपिकल प्लांट है, ठीक है, टेम्परेट नहीं ट्रॉपिकल प्लांट है, तो इसमें कम तापमान पे इसको कल्टीवेट नहीं किया जाता। वैसे कुछ किस्में हैं इसकी जो हिली एरियाज़ में कल्टीवेट होती हैं, कम क्लाइमेट में भी, जो कम टेम्परेचर के अंदर भी उगाई जा सकती हैं, पर अगर टेम्परेचर जो इसका थ्रेशोल्ड टेम्परेचर है उससे कम रहता है तो ये समस्या आ जाती है। ड्यू टू लो टेम्परेचर पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं और ज़्यादा अगर कंडीशन सेवर रहती है तो नेक्रोटिक हो जाती हैं, उत्तक क्षय होने लग जाता है उनके अंदर, ठीक है, धब्बे बनने स्टार्ट हो जाते हैं। Under normal condition the bunch emergence from pseudostem, but when temperature is low it do not emerges properly from the pseudostem. जो बंच होता है वैसे तो नॉर्मल कंडीशन के अंदर तो वो उसमें से निकलता है, ठीक है, जैसे इस पिक्चर के अंदर आपको बंच निकलता हुआ दिखाई दे रहा होगा बिल्कुल सेंटर में से, ठीक है, वो चीज़ तो वो बंच नॉर्मल कंडीशन में तो निकलता है, परंतु अगर टेम्परेचर कम होता है तो उससे उसका गला जो होता है वहाँ से जो स्टेम स्टेम निकल रहा होता है, सीडो स्टेम सॉरी सीडो स्टेम में से बंच निकल रहा होता है, वहाँ से चोक हो जाता है, वहाँ से वो निकलने उसकी ग्रोथ स्लो हो जाती है, ये कह लो, ठीक है।
और द मैच्योरिटी टाइम अगर निकल आया, मान लो थोड़ी बहुत दूर तक निकल आया, धीरे धीरे बहुत टाइम लेके निकला भी, तो भी उसकी जो मैच्योरिटी होती है, मतलब उसका कह लो कि जब तुड़ाई वाली स्टेज आती है वो बहुत ही लेट आती है। लगभग लगभग साढ़े तीन से चार महीने के अंदर तो लगभग बंच रेडी हो जाता है तुड़ाई के लिए, पर इसमें वो पाँच से छः महीने लेगा अगर उसमें चौक थ्रोट वाली समस्या है तो, मतलब मैच्योर होने के लिए। This order is called choke throat to low temperature, इसीलिए इसको चौक थ्रोट कहते हैं, जो लो टेम्परेचर के कारण होता है। मैनेजमेंट क्या है, एक तो use of varieties that tolerant to low temperature, जो लो टेम्परेचर को सहन कर सकें ऐसी किस्मों का उपयोग करना चाहिए। Use eucalyptus as shelter belt, check the effect of cold wind. इसके अलावा जो यूकेलिप्टस है, सफेदा कह देते हो, ठीक है, उसको शेल्टर बेल्ट के रूप में लगाना चाहिए, जिससे कि ये जो ठंडी हवाएं हैं उनको रोक सके, शेल्टर बेल्ट आपके ऑर्चार्ड तक ना पहुंचने दे। नेक्स्ट है Kottai Vazhai, ठीक है, एक डिसऑर्डर है केले का ही। Disorder serious in Poovan variety of banana result in ten to twenty five percent reduction in yield. लगभग दस से पच्चीस परसेंट उपज के अंदर नुकसान करता है और ज़्यादातर ये पूवन किस्म के अंदर बनाना के देखने को मिलता है। इसके अंदर होता क्या है, केले के अंदर जो केले का नॉर्मल केला बीज बीज रहित होता है, सीडलेस होता है, पर इसमें क्या होता है कि उसके अंदर बीज बन जाते हैं, जिसके कारण वो एडिबल नहीं रहता, ठीक है। और फल देखने में भी ऐसे भरा हुआ लगेगा आपको जैसे कोई बीमार केला हो, जहाँ उसके अंदर पल्प ऐसी होगी जो बीमारी जैसी लगेगी आपको, वो खाने लायक नहीं होता। केले के अंदर बीज बन जाना Kottai Vazhai कहलाता है, ठीक है। इसके अलावा मैनेजमेंट क्या है इसका, spray twenty P P M two four D bunch के ऊपर जैसे ही बंच निकलने स्टार्ट होते हैं, ठीक है, थोड़े से मैच निकलना स्टार्ट होता है उस टाइम उसके ऊपर टू फोर डी का स्प्रे करना चाहिए, जो कि पार्थेनोकार्पी को प्रमोट करता है, जो सीडलेसनेस को प्रमोट करता है, मतलब उसमें बीज नहीं बनने देगा, ठीक। नेक्स्ट है peel splitting. Longitudinal split of the peel usually beginning from the uh, proximal end near the peduncle. The split usually divides the peel into unequal halves and ultimately expose the pulp as the split widens. ये कह लो कि जैसा कि पिक्चर में दिखाई दे रहा है, जो पील होती है यानी कि छिलका होता है केले का, वो लॉन्गिट्यूडनली स्प्लिट हो जाता है, फट जाता है, ठीक है। जो एंड होता है उसका पेडेंकल, वहाँ से लेके प्रॉक्सिम प्रॉक्सिमल एंड तक, नीचे तक, ठीक है, जहाँ तक फ्लावर लगा हुआ रहता है, मान लो कि अटैच रहता है, वहाँ तक वो फट जाता है। और ये खाने लायक नहीं रहता, ठीक है। और केले को दो भागों के अंदर, असमान दो भागों के अंदर डिवाइड कर देता है, जो ये कट होता है केले को, ठीक है। कंट्रोल क्या है, मैनेजमेंट इसका, harvest physiological matured green bunches, हमेशा जो फिजियोलॉजिकल मैच्योर बंच है उनको हार्वेस्ट कर लेना चाहिए, उसको पौधे के ऊपर लगे नहीं रहने देना चाहिए कि अपने ऊपर ही पका रहे हैं, मतलब मैच्योरिटी के टाइम, लगभग मैच्योरिटी के टाइम पहले पहले ही तोड़ लेना चाहिए। इसके अलावा deheaded bunches and cut into clusters, जो बंच क्लस्टर के अंदर लगे हुए हैं या बंच के अंदर लगे हुए हैं उनको क्लस्टर्स को, मतलब उसके जो अपने दर्जन कह देते हैं ना, पूरी एक जुड़ी हुई आपको मार्केट में मिलती है, वैसे उनको अलग अलग पहले ही कर लेना चाहिए उसके मेन बंच से, मेन गुच्छे से, तो भी ये समस्या कम आएगी। इसके अलावा ripen fruit by exposing to ethylene one millilitre per litre for twenty four to forty hours at the temperature of 14 to 18 degree Celsius and relative humidity of 90 to 95 percent। जो राइपन Fruits होते हैं, पकने वाले फल होते हैं, उनको इथाइलिन के अंदर एक्सपोज कर देना चाहिए, मतलब उनको थोड़ी देर इथाइलिन का ट्रीटमेंट देना चाहिए एक मिलीलीटर पर लीटर और 24 से 48 घंटे तक, और 14 से 18 डिग्री टेम्परेचर के ऊपर और लगभग 90 से 95 परसेंट उस टाइम रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए जब उस चीज़ को आप इथाइलिन का ट्रीटमेंट दे रहे हो। इसके अलावा ventilate and allow the fruit at a temperature of 18 degree Celsius, और वो फलों को वेंटिलेटेड रूम्स के अंदर रखो और अलाउ करो कि भाई उसके ऊपर जो टेम्परेचर है, कंडीशन टेम्परेचर वाली, वो लगभग 18 डिग्री के आसपास रहे। Thank you.